तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। और देखिए मार्केट में आज के दिन काफ़ी ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली, लेकिन काफ़ी अच्छा पैसा बनते हुए दिखाई दिया। और देखिए सबसे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आप सभी को याद होगा कि आज के दिन देखिए मार्केट में कहीं ना कहीं इस जगह गिरावट के साथ ओपनिंग हुई, लेकिन उसके बाद भी हमारा जो व्यू था वो इस जगह सेलिंग का व्यू था। यानी अगर आप इस पॉइंट को देखोगे तो यहाँ पे देखिए एक अच्छा खासा गैप बनते हुए दिखाई दिया, जो कि अगर हम बात करें इस जगह तो यहाँ पे देखिए मैं लिखना चाहूँगा छत्तीस हज़ार आठ सौ से देखिए ये गैप बना और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो छत्तीस हज़ार छः सौ के समथिंग का देखिए ये पूरा गैप बना। अब इन दोनों में जो डिफरेंस अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 200 पॉइंटों का आपको ये गैप देखने को मिलेगा। लेकिन उसके बाद भी अगर आप देखोगे तो हमारा व्यू क्या था, हमारा व्यू इस जगह देखिए पीई बाइंग करने का था, यानी हमारा व्यू इस जगह बेरिश था। और उसके बाद देखो अगर आप देखोगे तो इसने ऊपर के लेवल से देखिए नीचे कितना लो मारा है। अगर मैं बात करूँ ऊपर के लेवल से देखिए नीचे जो इसका लो दिखाई दे रहा है वो कहीं ना कहीं छत्तीस हज़ार के समथिंग का दिखाई दे रहा है। और ये टारगेट मैंने आपको कल के दिन दिए थे। चलिए हम बात कर लेते हैं कि हमने अपने Telegram चैनल पर क्या पोस्ट किया था। देखिए जैसा आप करोगे वैसा आप भरोगे, इस जगह आपको देखने को मिलेगा। और छत्तीस हज़ार दो सौ का पीई हमने बाइंग करने के लिए दिया, थ्री आवर्स का चार्ट इस जगह दिया था। देखिए थ्री आवर्स के चार्ट पे आप कैंडल देखोगे तो यहाँ पे एक काफ़ी बेरिश कैंडल दिखाई दे रही थी और इसमें देखिए फाइव मिनट के चार्ट पे भी काफ़ी अच्छा देखिए मूवमेंट बनते हुए दिखाई दे रहा था। तो ये आपके लिए सीखने के लिए होता है, इनको सीखा करो, समझा करो, देखा करो, ठीक है। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ज़बरदस्त प्रॉफिट बनता हुआ दिखाई दिया। जो लास्ट में मैंने आपको अपडेट किया था कि वहां से देखिए अगर आप देखो तो एक अच्छा खासा कैंडल बना था और जो हमारे मेंबर्स है जिनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिला। अगर आप हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए और पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। फ्री Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब चलिए बात करते हैं कि आगे कैसे काम करना चाहिए। तो आगे काम करने से पहले देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस ट्रेल लाइन को हम आगे लेके आएंगे, यानी इस बॉक्स को आगे लेके आएंगे। अब इस बॉक्स को मैं आगे की साइड क्यों लेके आया हूं, जी सबसे पहले आपके मन में सवाल आना चाहिए कि इस बॉक्स क्या क्या काम है। अब तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले अभी हमने क्या समझा था कि ये आपका सपोर्ट आपका दिखाई दे रहा था, ऊपर की साइड रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा था, नीचे की साइड फिर सपोर्ट आपका दिखाई दे रहा था और ऊपर की साइड आपको रेजिस्टेंस दिखाई दिया। आज के दिन इसमें हुआ क्या था, बेसिक अगर आज के दिन आप समझोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे एक अच्छे खासे गैप के साथ देखिए ओपनिंग देखने को मिली। ओपनिंग के बाद देखिए मार्केट कहीं ना कहीं इस जगह संभलता हुआ दिखाई दिया, लेकिन मार्केट में हमने इस जगह देखिए सीई बाइंग करने का क्यों प्लान नहीं किया था, इस जगह हमने सीई बाइंग करने का क्यों प्लान नहीं किया था, क्योंकि देखिए मार्केट में अगर आप देखो तो जी काफ़ी समय तक देखिए इस जगह कंसोलिडेट करते हुए दिखाई दिया था, यानी जो आपका लेवल था जो कि मैंने आपको बताया था छत्तीस हज़ार 400 का जो लेवल था उसको पार नहीं कर पा रहा था मार्केट में। आप बिल्कुल अपना चार्ट देखिए, उसको समझिए, फिर इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से समझिए, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप देखो तो मार्केट एक जगह देखिए कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई दिया, यानी मार्केट ने काफ़ी समय एक जगह बिताया था छत्तीस हज़ार चार सौ से लेके आपका छत्तीस हज़ार तीन सौ के रेंज में, इन दोनों के रेंज में इस जगह मार्केट ने समय बिताया। फिर उसके बाद अगर आप देखो तो एक फास्ट सेलिंग देखने को मिली और इसने अपने सपोर्ट को भी इस जगह ब्रेक किया है। तो कहीं ना कहीं देखिए मार्केट में एक अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिली, लेकिन मार्केट में अगर आप देखो तो एक जो साइकोलॉजी लेवल था छत्तीस हज़ार का, उस साइकोलॉजी लेवल को इसने ब्रेक नहीं किया, उसके आसपास देखिए इस जगह लो मारा है। अब हम इसमें देखिए ट्रेड कैसे कर सकते हैं, तो इसमें ट्रेड करने का सबसे अच्छा एक माइंडसेट आपका होना चाहिए कि जो आपका देखिए पहले सपोर्ट था, जो आपका देखिए प्लस पॉइंट था, वो प्लस पॉइंट आपका क्या हो चुका है, इस जगह माइनस पॉइंट हो चुका है। यानी अगर अब हमको मार्केट इस जगह छत्तीस हज़ार दो सौ के समथिंग मिलता है तो इस जगह हमारा जो प्लान होगा वो इस जगह देखिए पीई बाइंग करने का होगा। ऐसा मैंने क्यों बोला कि भाई हम इस जगह पीई बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक इसमें रेजिस्टेंस बन चुका है। अगर मार्केट हमारा देखिए तेजी के साथ भी ओपन होता है तो उस जगह भी हम इस जगह पीई बाइंग करने की कोशिश करेंगे। चलिए समझ लेते हैं कि इस जगह हम पीई कैसे बाइंग कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज के वीडियो का लाइक का टारगेट है सात सौ लाइकों का, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इन लाइकों को पूरा करोगे। तो अगर मार्केट देखिए, अगर हमको देखिए छत्तीस हज़ार दो सौ के समथिंग मिलता है, बिल्कुल पीई बाइंग करना चाहिए। इस जगह देखिए हमारा एक लॉजिक होगा कि छत्तीस हज़ार दो सौ के ऊपर नहीं जाना चाहिए, इसके ऊपर नहीं जाता, छत्तीस हज़ार दो सौ का पीई बाइंग करेंगे। पहला टारगेट हमारा आज का लो होगा, यानी इस जगह छत्तीस हज़ार का पहला टारगेट आपको देखने को मिलेगा जो कि आज का लो है। अगर आज का लो जे ब्रेक कर देता है तो फिर आपको एक बड़े टारगेट देखने को मिलेंगे जो कि देखिए पैंतीस हज़ार नौ सौ का पहला टारगेट और दूसरा टारगेट आपका पैंतीस हज़ार आठ सौ का देखने को मिलेगा। यानी अगर हम बात करें तो इन टारगेट के लिए भी हम मार्केट में काम कर सकते हैं। सिंपल सा लॉजिक मैंने आपको बताया, काफ़ी अच्छा लॉजिक बताया, तो वीडियो को बिल्कुल लाइक कीजिए। चलिए अब बात समझते हैं कि आगे और क्या करना चाहिए। तो इस जगह देखिए तीस मिनट का चार्ट ओपन किया है। तीस मिनट के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, अभी आपको क्या दिखाई दे रहा है तीस मिनट के चार्ट पे। चलिए मैं वन आवर्स का चार्ट लगाता हूँ जिससे आपको और क्लियरिटी इस जगह दिखाई दे। देखिए वन आवर्स के चार्ट पे आपको देखने को मिलेगा कि मार्केट ने ऊपर के लेवल से कंटिन्यू इस जगह सेलिंग दिखा रहा है। हमने आपसे क्या बोला था, हमने आपसे बोला था कि देखिए जब भी H D F C bank और एच डी एफ सी के अंदर देखिए मर्जर हुआ था, उस टाइम भी मैंने आपसे कंटिन्यू बोला था कि मार्केट इस जगह देखिए टिक नहीं पाएगा और मार्केट में ऊपर के लेवल से सेलिंग देखने को मिलेगी। ऑप्शन चेन का डेटा अगर मैं आपको दिखाता हूं, देखिए इस जगह आप ऑप्शन चेन के डेटा को भी देख सकते हो। मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये 28 तारीख का ऑप्शन चेन का डेटा है, ठीक है, इस जगह, और इसमें कॉल भी है, इसमें पुट भी है, दोनों का मैं इस जगह डेटा बता रहा हूँ। अब देखिए मॉर्निंग में अगर आपने देखा होगा तो यहाँ पे जो पूरा लॉस आपको दिखाई दे रहा है, इस लॉस में देखिए वो सभी लोग हैं जिन्होंने कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस का पालन नहीं किया, प्लस कहीं ना कहीं देखिए मार्केट में एक जगह रिकवरी की कोशिश की कि हाँ भाई रिकवरी आ सकती है तो मैं इस जगह निकल जाऊंगा।
अब ये सभी लोग जो है ना इस जगह देखिए, इसमें आप भी हो सकते हो, तो मुझे कमेंट के अंदर बताइए कि आपने क्या लेके रखा है, इसमें आप भी हो सकते हो। अब आपका भी साइकोलॉजी क्या होगा और जितने लोग इसके अंदर फंसे हुए उनका साइकोलॉजी क्या होगा कि अगर मार्केट में देखिए इस जगह मैं नीचे की साइड हूँ, अपने लो के आसपास हूँ, अगर मार्केट में मुझे थोड़ा बाउंस बैक मिलता है या मार्केट देखिए इस जगह तीन सौ या चार सौ पॉइंट आपका प्लस में ओपन हो जाता है, तो मार्केट में मैं इस जगह क्या करूँगा, मार्केट में जो मुझे लॉस हो रहा है नीचे की साइड में उसमें निकलने की कोशिश करूंगा। यानी अगर मार्केट ऊपर की साइड ओपन हो जाता है तो मैं निकलने की कोशिश करूंगा। और बिल्कुल अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड आपको क्या दिखाई दे रहा है, जैसे कि अगर मैं इस जगह दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा छत्तीस हज़ार दो सौ पे अगर आप देखोगे तो छत्तीस हज़ार दो सौ पे भी अठारह हज़ार और यहाँ पे उन्नीस हज़ार के आसपास का है। अगर मैं बात करूँ तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ तो आप भूल ही जाइए कि ये छत्तीस हज़ार पाँच सौ पार करेगा, क्योंकि छत्तीस हज़ार पाँच सौ पे अगर आप देखोगे तो सतहत्तर हज़ार के समथिंग का देखिए आज के दिन ही ऐड हुआ है और एक लाख चौबीस हज़ार के समथिंग का देखिए इस जगह ओपन इंटरेस्ट है, यानी काफ़ी ज़्यादा देखिए लोगों ने इस जगह कॉल बाइंग करके रखे हैं। जब जब मार्केट आपका छत्तीस हज़ार पाँच सौ पर जाएगा तो जब जब देखिए मार्केट में उस जगह से सेलिंग देखने को मिलेगी। तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ काफ़ी बड़ा रजिस्टेंस दिखाई देता है। एक छोटा सा रजिस्टेंस अगर हम बात करें तो छत्तीस हज़ार चार सौ के समथिंग भी है इस जगह, छत्तीस हज़ार चार सौ पे भी एक रजिस्टेंस का काम, तो जो आपके जो दोनों लेवल हैं जो कहीं ना कहीं रजिस्टेंस का काम करते हुए दिखाई देंगे मार्केट के अंदर। चलिए अब बात करते हैं कि इसमें सपोर्ट क्या है। तो आज का एक ही सपोर्ट है जिसने मार्केट को बचा के रखा है। एक ही सपोर्ट की बात करूंगा, जो मैं ज़्यादा देखिए इस जगह सपोर्ट की बात नहीं करूंगा। अगर वो सपोर्ट टूटता है मार्केट में तो मार्केट में एक सेलिंग आपको देखने को मिलेगी, फाट देखने को मिलेगी। लेकिन वो सपोर्ट है आपका, एक ही सपोर्ट है छत्तीस हज़ार का, एक ही सपोर्ट है जगह छत्तीस हज़ार का, सत्तर हज़ार के आसपास की इस जगह देखिए चेंज ओपन इंटरेस्ट आपको दिखाई दे रहा है, जबकि चेंजिंग की अगर हम बात करें तो पंद्रह हज़ार के समथिंग है। अगर ये आपका छत्तीस हज़ार तोड़ता है तो फिर आपको काफ़ी फास्ट मूवमेंट नीचे की साइड देखने को मिल सकती है, जो कि 200 से लेके आपका 300 पॉइंट की मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। अब इसको कैसे ट्रेड करना चाहिए उसको अपन समझ लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारे फ्री Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए मार्केट में हमको इस जगह क्या समझना है कि मार्केट देखिए अब कितनी गिरावट आपकी दिखा सकता है और किस लेवल से दिखा सकता है। तो अभी हमने बिल्कुल बात की कि भाई छत्तीस हज़ार का एक लेवल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, अगर उसको पार करता है मार्केट जब भी आपको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो एक तो हमने समझा कि ऊपर की साइड हमको कैसे ट्रेड लेना है। अगर ये अपने लो को क्रॉस करता है, देखिए ऐसे कंसुलेट करने दीजिए, थोड़ा समय बिताने दीजिए इस जगह छत्तीस हज़ार के आसपास और फिर नीचे की साइड आने दीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा कि इस जगह देखिए एक, एक इस जगह देखिए एक आपका रजिस्टेंस बन जाएगा और इस रजिस्टेंस को जैसे ही ये नीचे की साइड ब्रेक करेगा तो फिर आपके नीचे की साइड लेवल निकलते हुए दिखाई देंगे। तो बेसिक हमको इस जगह क्या करना है कि मार्केट अगर ये छत्तीस हज़ार के लेवल को देखिए नीचे की साइड क्रॉस करता है तो उस जगह भी हम छत्तीस हज़ार का पीई बाइंग करके चल सकते हैं। कंडीशन ये होना चाहिए कि इसके नीचे क्रॉस होना चाहिए मार्केट, इसके नीचे बंद होना चाहिए, अपनी क्लोजिंग दे देना चाहिए। तो इसके अंदर देखिए अपनी क्लोजिंग दे देता है तो हम इसमें देखिए सेलिंग कर सकते हैं। और फिर हमारा जो टारगेट होगा वो पहला टारगेट हम इस जगह समझ लेते हैं। हमारा पहला टारगेट होगा पैंतीस हज़ार नौ सौ का, दूसरे टारगेट की बात करें तो पैंतीस हज़ार आठ सौ का, और तीसरे और लास्ट टारगेट की बात करें तो तीसरा और लास्ट टारगेट पैंतीस हज़ार छः सौ का। यानी हम इन तीन टारगेट के लिए मार्केट के अंदर काम कर सकते हैं। सिंपल सा साइकोलॉजी मैंने आपको बताया, सिंपल सा मैंने ट्रेड बताया, कोई भी बड़ा देखिए इसके अंदर लॉजिक नहीं है, कोई भी इतना साइकोलॉजी लॉजिक नहीं है। मार्केट में अगर आप देखोगे तो पिछली बार देखिए मार्केट जब इस लेवल पे आया तो, तो इस लेवल पे हुआ क्या था कि मार्केट इसी लेवल से लौट गया था, यानी इसी लेवल से देखिए मार्केट में एक अच्छी खासी तेज़ी हमको देखने को मिल चुकी थी। लेकिन अभी मार्केट देखिए फिर से उसी लेवल के आसपास आया और फिर से देखिए आपको सेलिंग दिखाई दे रही है। यानी देखिए जिन लोगों ने देखिए ऊपर की साइड बाइंग किया था अब उससे भी देखिए मार्केट में आपको एक सेलिंग दिखाई दे रही है। तो यानी देखिए जिन लोगों ने इस जगह सेलिंग किया था वो तो इस जगह सेलिंग करेंगे ही करेंगे और ऊपर से जो सेलिंग आया उसका डबल प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। तो अब की बात देखिए अगर मार्केट जाता है तो फिर आपका इस लेवल तक देखिए मार्केट नीचे की साइड आ सकता है, जो कि आपको देखिए यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने आपको बताया पैंतीस हज़ार छः सौ का, और लास्ट जो हमारा टारगेट है वो पैंतीस हज़ार छः सौ के समथिंग का ही आपको देखने को मिलता है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस जगह देखिए वन डे का चार्ट ओपन किया, वन डे के चार्ट पे आपको कैसा पैटर्न दिखाई देता है। तो वन डे के चार्ट पे देखिए बिल्कुल क्लियर मैं इस जगह अगर मैं बात करूँ तो एक ब्रेकडाउन हमको दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए इस चीज़ को आपको बिल्कुल आंख बंद करके विश्वास नहीं करना है, ठीक है। हम देखिए मार्केट अगर नीचे की साइड इस जगह क्रॉस करता है इस जगह छत्तीस हज़ार को, तो एक आपको बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी, जो कि मैंने अपने बताया अपने लो को देखिए क्रॉस करता है तो एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी। तेजी कब आ सकती है मार्केट में? तेजी आपकी जब तक नहीं आएगी आप जब तक मार्केट आपका छत्तीस हज़ार सात सौ के ऊपर नहीं जाता है। तो जब तक आपकी मार्केट तेजी नहीं आएगी जब तक इसके ऊपर नहीं जाता। हल्के फुल्की तेजी के साथ अगर ओपनिंग होता है तो उसमें आपको कैसे काम करना है वो मैंने आपको वीडियो में बता ही दिया है। बाकी अगर कोई नया अपडेट होगा तो वो मैं आपको Telegram चैनल पर दे दूंगा, उसको जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए Telegram चैनल को। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए, हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। जय हिंद, वंदे मातरम।